अब ये जब डेट नज़दीक आएगा तो हो सकता है अपने crypto market पे निगेटिव इम्पैक्ट और भी ज़्यादा बनाएगा और अपना bitcoin price थोड़ा सा और नीचे जा सकता है।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bitcoin duniya में। मैं संजय वर्मा। तो दोस्तों, कल की वीडियो आप लोगों ने देखा, मैंने कल ही बताया था कि मार्केट की जो कंडीशन है वो सही नहीं लग रही है और हमें और भी ज़्यादा डंप देखने को मिल सकता है bitcoin के प्राइस पे। अभी bitcoin price वहीं पे है जहाँ पे मैंने कल की वीडियो में बताया था, एक सपोर्ट जोन जो bitcoin का था उन्नीस हज़ार सात सौ डॉलर करीब का। तो यहाँ पे मार्केट में चल क्या रहा है और ये जो सिचुएशन है यहाँ पे आप सभी को मैं बता दूँ, ऐसा पहली बार नहीं हुआ, ऐसा तीन चार बार देखने को मिला है bitcoin halving के पहले इस तरह की कंडीशन आई है। वो सारा डिटेल मैं आप सभी को आगे बताऊँगा। तो थोड़ा सा मैं कहूँगा मार्केट को देख के ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, रिलैक्स रहिए। अभी अपने मार्केट कैप को देखेंगे तो 931 बिलियन डॉलर के करीब आ चुका है, वन ट्रिलियन के नीचे भी चल रहा है। bitcoin price जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उन्नीस हज़ार आठ सौ इक्यावन डॉलर करीब चल रहा है। यहाँ पे जो इसका नेक्स्ट सपोर्ट जोन है जो मैंने बताया था उन्नीस हज़ार सात सौ डॉलर करीब का, जो कि इसका 200 डेज मूविंग एवरेज है, अभी वहीं पे है। इसका 50 डेज मूविंग एवरेज इसको बहुत पहले इसने ब्रेक कर दिया। उसके बाद इसका जो सपोर्ट जोन था इक्कीस हज़ार सात सौ डॉलर करीब का, इसको पिछले 24 घंटे के अंदर ब्रेक करके यहाँ तक आ गया है। अब यहाँ पे bitcoin price जो डंप हुआ है इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन क्या है, तो पिछले दो दिनों के अंदर आप लोग देख रहे होंगे बहुत सारे ऐसे बैड न्यूज़ सुनने में आ रहे थे। वो कौन कौन से न्यूज़ हैं जिनके कारण अपने crypto market में एक पैनिक का माहौल बना है, वो मैं आपको सभी को दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सिल्वर गेट जो बैंकरप्ट हुआ, उसके बाद सिलिकॉन वैली बैंक है उस पर भी कुछ ट्रबल चल रहा है। यूएस ने 30% टैक्स माइनिंग इलेक्ट्रिसिटी पे लगा रहे हैं और इसके अलावा हुबी के साथ भी प्रॉब्लम चल रही है। आप लोगों ने न्यूज़ सुना ही होगा। मैं आप सभी को जो भी न्यूज़ रह रहा है अपने इंस्टाग्राम के माध्यम से और अपने ट्विटर के माध्यम से आप सभी को दे रहा हूँ, तो आप लोग इन दोनों प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर लीजिए। हमारा Telegram चैनल है उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में आप सभी को उसका लिंक मिल जाएगा। न्यूज़ update लगातार होगा आप लोगों को अगर डेली बेसिस पे चाहिए तो, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो न्यू न्यूयॉर्क में कुकॉइन से रिलेटेड कुछ केस फाइल किए जा रहे हैं। अब इसकी वजह से अपने मार्केट में थोड़ा सा पैनिक का माहौल क्रिएट होने का वजह यह भी है कि अपने आप में ये टॉप फाइव एक्सचेंजों में आता है। इसके अलावा यूएसए का जो कैपिटल गेन टैक्स है ट्वेंटी परसेंट टू फोर्टी परसेंट, और एक update था यूएसए की तरफ से जो लॉस हम सेट ऑफ नहीं कर सकते हैं, वो भी एक update था जो कि निगेटिव है। तो इन सब न्यूज़ के कारण दोस्तों अपना crypto market पूरी तरह से अभी डंप दिख रहा है। लेकिन इस चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पे बस अपने crypto market का ये हाल नहीं है, यहाँ पे वर्ल्ड वाइड जितने भी स्टॉक हैं उन सब का भी यही हाल आप देख सकते हैं। पूरी तरह से यहाँ पे रेट का माहौल चल रहा है। अब ये चीज़ें आगे भी कंटिन्यू रह सकती हैं क्योंकि अभी fomc meeting में बारह दिन बचे हुए हैं और यहाँ पे जिस तरह से रिजल्ट शो कर रहा है उम्मीद यही किया जा रहा है। कल भी वार्निंग दिया गया था कि जो इंटरेस्ट रेट है इस बार इंक्रीज़ किया जाएगा, इस बार हाई आएगा। वैसे यहाँ पे कुछ डाटा चेंज हो रहा है, यहाँ पे 78% के करीब लोगों ने वोट किया था कल के डेट में 500 से 525 के करीब टारगेट रेट था, लेकिन अभी अगर आप देखेंगे तो अंठावन परसेंट के करीब आ गया है। तो अगर ये डाटा अगले 12 दिन के अंदर चेंज होता है, अगर जो कल वार्निंग दिया गया था फेडरल रिजर्व के जो चेयरमैन है उनके द्वारा, अगर उस उसके अपोजिट चीज़ें होती हैं तो कहीं ना कहीं फिर से अपने crypto market को हम लोग ऊपर उठते हुए देख सकते हैं। और एक चीज़ भूलिएगा मत दोस्तों, ये अभी bitcoin price उसी जोन में आ चुका है जहाँ पे bitcoin की पिछले बार बाइंग हुई थी, जब bitcoin price इस वाले जोन में था अट्ठारह हज़ार से लेके सोलह हज़ार डॉलर के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से अभी उसी वाले जोन में आ चुका है। तो यहाँ से हम देख लेते हैं bitcoin price का नेक्स्ट सपोर्ट जोन क्या है। ये जो फर्स्ट इसका सपोर्ट जोन है जो कि लगभग नौ हज़ार सात सौ डॉलर के करीब का है, two hundred days moving average है। यहाँ पे अगर ब्रेक करता है तो bitcoin price को अट्ठारह हज़ार डॉलर तक जाते हुए देख सकते हैं, कोई इसमें बड़ी बात नहीं होगी। और अट्ठारह हज़ार का जो सपोर्ट है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आल्ट्स कॉइन के लिए भी। आल्ट्स कॉइन आप लोगों ने देखा bitcoin price यहाँ पे डंप लिया, आल्ट कॉइन 10 से 20 परसेंट करीब डंप हो चुके हैं। तो यहाँ पे आप समझिएगा कि इस वाले सपोर्ट को बना के रखना चाहिए। वहीं रेजिस्टेंस की बात करें तो बीस हज़ार पाँच सौ डॉलर करीब का, उसके बाद इसका इक्कीस हज़ार सात सौ डॉलर करीब का इसका रेजिस्टेंस है। अब मैंने आप लोगों को बोला कि ऐसा पहली बार नहीं है, कई बार इस तरह की स्थिति हुई है। आप सभी को मैंने बताया हुआ है bitcoin halving के बारे में, कल की वीडियो में मैंने जिक्र किया था एक साल चालीस दिन बचे हुए हैं bitcoin halving की, और मैंने इसके पहले आप सबको बता के रखा है कि bitcoin halving के एक साल पहले से ही bitcoin का प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट हो जाता है। अब bitcoin की जो halving होती है उसके एक साल पहले बहुत ही ज़्यादा अप डाउन देखने को मिलता है, मार्केट बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन होता है, bitcoin price बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन होता है। कारण क्या है, सबने देखा है पास्ट में बिट, bitcoin का जब भी halving हुआ है उसके बाद एक अच्छे खासे लेवल पे bitcoin price में पंप देखने को मिला है, ठीक है। तो सब लोग यही माइंड में लेके चलते हैं। तो यहाँ पे जो वेल्स हैं वो कहीं ना कहीं मार्केट को मैनिपुलेट करते हैं। वहाँ पे जो लोग लॉन्ग करके रखते हैं कि भाई अब यहाँ से bitcoin price ऊपर जाएगा, तो वहाँ पे वो मार्केट को अपोजिट डायरेक्शन डायरेक्शन में लेके जाते हैं। यहाँ मैं दिखाना चाहूँगा bitcoin halving जो 2020 में हुई थी उसके पहले एक साल पहले bitcoin price लगभग 17 परसेंट के करीब ऊपर गया था, तीन सौ पैंसठ दिन पहले की बात कर रहा हूँ। लेकिन वहीं पे bitcoin price आपको दिखेगा डंप भी उसके पहले देखने को मिला था, ठीक है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे दो हज़ार सोलह में जो bitcoin halving हुई थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन सौ पैंसठ दिन पहले एक सौ बयालीस परसेंट के ऊपर गया था, लेकिन उसके पहले यहाँ पे आपको दिखेगा डंप भी। और ये जो तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर भी आप देखेंगे अगर, तो बहुत ज़्यादा bitcoin price ऊपर और नीचे हुआ है। ऐसा नहीं है कि bitcoin price बस सीधे ऊपर ही गया। यही चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। ये जो 2019 में जब bitcoin price ऊपर जाना स्टार्ट हुआ था, तो ये जो रीजन हुआ था कोविड का सिचुएशन था, उस वजह से bitcoin price अच्छे खासे लेवल पर डंप हुआ था। ऐसा ही आपको 2011 में देखने मिलेगा, bitcoin का प्राइस तीन सौ पैंसठ दिन पहले डंप हुआ था और ये जो तीन सौ पैंसठ दिन है उसके बीच बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन देखने को मिला था bitcoin के प्राइस में। तो इस वजह से मैं कहूँगा कि अभी तक आप लोग ने अपने कॉइन को होल्ड करके रखा है तो छः से एक साल और होल्ड करके रख लीजिए। और ये जो सिचुएशन चल रही है अभी crypto market में, ये शॉर्ट टर्म के लिए है, लॉन्ग टर्म के लिए पूरी तरह से बुलिश है और जो भी लॉस है वो आपका रिकवर हो जाएगा। अंत में एक बात और कहना चाहूँगा दोस्तों, आप लोग को याद होगा मैंने दो सप्ताह पहले एक AI crypto project crypto GPT के बारे में बताया था। इसका एक एयर ड्रॉप भी था, मैंने आपको प्रोसेस भी बताया था कैसे आपको पार्टिसिपेट करना है। इसकी बहुत ही बड़ी update निकल के आ रही है दोस्तों। आज के डेट में इसकी लगभग सात से आठ एक्सचेंजों पे इसकी लिस्टिंग है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आज साढ़े चार बजे करीब आपको बिटफिनेक्स पे, बाईबिट पे, M E X C, Gate I O exchange, Uniswap, PancakeSwap, Bitget exchange, GoPax, इन सारे एक्सचेंजों पे आप सभी को ये crypto currency लिस्ट होते हुए दिखेगी। इसकी लिस्टिंग प्राइस जो है point zero zero five dollar के करीब है। थोड़ा सा मार्केट अभी नेगेटिव डायरेक्शन में चला गया है, लेकिन फिर भी हम उम्मीद करेंगे कि एक अच्छा परफॉर्मेंस ये लिस्ट होने के बाद कर सकता है, क्योंकि ये प्रोजेक्ट अपने आप में बहुत ज़्यादा दम रखता है। और एक चीज़ बताना चाहूँगा, अभी crypto gpt से रिलेटेड हैशटैग बहुत ज़्यादा यहाँ पे ट्रेंड कर रहे हैं, लेकिन वहीं पे अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे फेक भी यहाँ पे अकाउंट बना के रखे हुए हैं। तो आप सभी से कहना चाहूँगा, जो भी update अगर आपको crypto gpt से रिलेटेड चाहिए तो या तो आप हमारे Twitter अकाउंट पे आके यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने जो ट्वीट किया है उनका जो ऑफिशियल जो अकाउंट है उसको मैंने यहाँ पे टैग किया हुआ है, तो आप वहाँ से भी जा सकते हैं। और इसके अलावा आप चाहें तो डायरेक्ट इनका जो ये यूज़र नेम है इसको आप सर्च करके यहाँ पे जा सकते हैं। जो भी update होगा आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा, तो किसी भी स्कैमर के चक्कर में मत आ जाइएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही update. उम्मीद है कि आपको ये update अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो लोग सब्सक्राइब करके नहीं रखे हैं। आगे जो भी मार्केट से रिलेटेड update होगा मैं अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के थ्रू आप लोग को update देता रहूँगा, बाकी वीडियोज़ के थ्रू भी गाइड करता रहूँगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।